ACG APNA CAREER GURU. Subscribe our channel and press the bell icon for latest videos.
सभी दोस्तों को मेरी तरफ से बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं, क्योंकि राजस्थान स्टेट में जो Rajasthan High Court है, उस हाई कोर्ट में जो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी है उसकी वैकेंसीज जो है वो डिक्लेयर हो चुकी है नोटिफिकेशन के साथ में। तो दोस्तों आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और एक बहुत अच्छा मौका है 2020 में गवर्नमेंट जॉब हासिल करने का, विशेष तौर पर उन लोगों के लिए, मेरे गांव के भाइयों के लिए जो अपनी जो अपनी लाइफ है वो गवर्नमेंट जॉब से सिक्योर करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए तो एक बहुत ही सुनहरा अवसर है आप लोगों के लिए। तो हम बात करेंगे आज इस वीडियो में Rajasthan High Court भर्ती 2019 और 20 के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है हमारा जोधपुर का नया न्यायालय जो अभी बना है, बहुत ही शानदार और भव्य न्यायालय है। तो हो सकता है कि आपको मौका मिले इस न्यायालय में काम करने का। तो चलिए देखिए आगे हम देखते हैं कि यहाँ पर इस वीडियो में हम किस बारे में बात करेंगे। सबसे पहला जो आपका पॉइंट यहाँ पर है वो पॉइंट है आपका कि हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि कितने पदों पर ये जो है भर्ती आपकी होगी, यानी इस वैकेंसी में टोटल कितने पद है। दूसरा क्वेश्चन, कैसे करें तैयारी, ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि हम तैयारी कैसे करें, क्योंकि देखिए 10th पास क्या लेवल है इस वैकेंसी का, Syllabus जो है वो जारी हो चुका है, उनके जो अंक है यानी कुल मिलाकर जो एग्जाम स्कीम है वो जारी हो चुकी है। तो हमें अब जो बात करनी है वो इसी के बारे में बात करनी है कि कैसे करें हम इस एग्जाम की तैयारी कि हमें ये जॉब जो है जल्दी से जल्दी मिल जाए। तीसरा क्वेश्चन आपका होगा कि कैसी होगी परीक्षा। हाँ, अगर आपको तैयारी करनी है तो आपको पता होना चाहिए कि एग्जाम कैसे होगा, एग्जाम स्कीम क्या है, कौन सा सब्जेक्ट कितने मार्क्स का है, उसमें हमें क्या-क्या पूछा जाएगा, क्योंकि बिना स्ट्रेटेजी के कोई भी एग्जाम क्लियर, क्लियर करना आसान नहीं होता है। आज का दौर जो है वो दौर है स्मार्ट स्टडी का, ना कि आप रात भर और दिन भर आप जो है पढ़ते रहें, वो दौर नहीं है बिल्कुल भी। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका वो है क्या रहेगा पाठ्यक्रम, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है आपको पाठ्यक्रम ही पता नहीं होगा तो आप कैसे तैयारी करेंगे। तो फ्रेंड्स आपको पाठ्यक्रम को ध्यान में रखते हुए और एग्जाम कैसा होगा, उसकी स्कीम कैसी है, कौन सा सब्जेक्ट आपके कितने मार्क्स का है, उसके अकॉर्डिंग आपको एग्जाम की तैयारी करनी है। आई एम डैम श्योर कि आपका 100% सिलेक्शन हो जाएगा। और ये हमारा जो ACG चैनल है, APNA CAREER GURU जो चैनल है, वो आपकी अपने दिल से आप लोगों की मदद करेगा, आप सभी लोगों की मदद करेगा ताकि आपका सिलेक्शन जो है आप सुनिश्चित कर पाए।
नेक्स्ट देखिए, यहां पर हम बात कर रहे हैं कि पद कितने हैं। पद जो है वो आपके तीन हजार छह सौ इठहत्तर पद है। ये तीन हजार छह सौ इठहत्तर पदों में से, इन्हीं पदों में से जो है रिजर्वेशन दिया जाएगा, चाहे वो तैंतीस परसेंट महिलाओं का हो या जनरल कैटेगरी का ईडब्ल्यूएस से हो, वो सारे इन्हीं में से ही दिए जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि भाई आपका जो रिटर्न एग्जाम होगा वो तीन हजार छह सौ इठहत्तर पदों के लिए होगा। रिटर्न एग्जाम के बाद में आपके यहाँ पर इंटरव्यू भी रहेगा। तो इंटरव्यू के लिए ये जो आपके टोटल तीन हजार छह सौ इठहत्तर पद है, इनका पांच गुना जो है इंटरव्यू में बुलाए जाएंगे, है ना। तो तीन हजार छह सौ इठहत्तर का पांच गुना जो लगभग होता है वो उन्नीस हजार के आसपास होता है, यानी उन्नीस हजार जो आपके, अ, उन्नीस हजार जो एस्पायरेंट्स होंगे, जो प्रतिभागी होंगे, उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है दोस्तों। और इसकी अगर आयु सीमा की बात करें तो अठारह से चालीस वर्ष की जो है आयु सीमा है। राजस्थान के अंदर सभी गवर्नमेंट जॉब्स के लिए जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो चालीस कर दी गई है। तो जनरल कैंडिडेट्स के लिए एक बहुत सुनहरा अवसर है कि भाई जो चालीस साल से कम पैंतीस अड़तीस साल के हैं वो भी जो है इस एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर ओबीसी की बात करें तो उनको पांच वर्ष की छूट है, और अगर हम एसटी एससी की बात करें तो उनको दस वर्ष की छूट है। यानी दोस्तों एसटी एससी वालों के लिए तो यहाँ पर देख लीजिए कितना सुनहरा अवसर है। अगर आपकी उम्र पचास वर्ष भी है, उससे कम है, उनपचास अड़तालीस कितनी भी है, तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है। अंतिम तिथि को आप भूलिएगा नहीं, अंतिम तिथि इसकी है सत्रह दिसंबर। और यहां पर एक विशेष तौर पर आप बात का ध्यान रखिएगा कि आपको सत्रह दिसंबर का इंतजार नहीं करना है, आपको आपका फॉर्म तो पांच दिसंबर से पहले पहले ही भरना है, क्योंकि ये जो सारा फॉर्म जो है ये ऑनलाइन फिलअप होता है और अंतिम जो दिन होते हैं, यानी मान लीजिए आप सोलह पंद्रह को भर रहे हैं तो उस समय जो वेबसाइट पे जो ट्रैफिक होता है वो बहुत ज्यादा हो जाता है, इसकी वजह से हो सकता है कि आप फॉर्म फिलअप कर नहीं पाए और पीछे रह जाए इस शानदार अवसर से। ठीक है, तो आपको फॉर्म पहले ही भरना है। शुल्क की बात करें तो जनरल और ओबीसी के लिए एक सौ पचास रुपए शुल्क रखा गया है और सौ रुपए एससी एसटी के लिए रखा गया है। यहाँ पर सौ रुपए जो है एसटी एससी जो महिला है, विधवा, परित्यक्ता, सबके लिए सौ रुपए है और जनरल ओबीसी के लिए एक सौ पचास रुपए शुल्क है इसका आपका। तो बहुत ही मिनिमम शुल्क है, इतना तो लगेगा। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। यहां पर हम बात कर रहे हैं परीक्षा का प्रारूप, यानी एग्जाम की स्कीम क्या होगी। तो देखिए बहुत ही इजी एग्जाम की स्कीम है। इसमें आपका एक रिटन एग्जाम होगा, यानी लिखित परीक्षा। ये परीक्षा आप मान के चलिए कि अगर हो सका तो फेब मार्च तक आपके एग्जाम करवा दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये लिखित परीक्षा जो है आपके पिचासी अंक की होगी। कितने अंक की होगी? पिचासी अंक। और ये पिचासी क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। समय मिलेगा आपको दो घंटे यानी एक सौ बीस मिनट। और ये एग्जाम जो होगा वह आपका ऑनलाइन नहीं होगा, ओ एम आर सीट पर होगा। किस पर होगा? ये आपका एग्जाम जो है ओ एम आर सीट पर होगा, ये ध्यान रखना। तो ओ एम आर सीट जो है उस पर जो आप ये जो गोले होते हैं इस प्रकार से इनको काला करना होता है। चार ऑप्शन होते हैं ए बी सी डी, इस प्रकार की सीट होती है। अगर आपका सी आंसर राइट है तो इसको काला करना होता है, इस प्रकार की ओ एम आर सीट होती है। ठीक है, तो ओ एम आर सीट पर जो है आपको ये एग्जाम देना है। एग्जाम में अगर आप पास हो जाते हैं, जो कि मैंने आपको पहले बताया था कि भाई तीन हजार समथिंग जो पद है उनका पांच गुना यानी लगभग उन्नीस हजार लोग जो है वो बुलाए जाएंगे। अगर उन उन्नीस हजार में आप आते हो तो फिर आपको साक्षात्कार देना होगा, यानी इंटरव्यू देना होगा। इंटरव्यू है आपके पंद्रह मार्क्स का। कितने मार्क्स का है?
पंद्रह मार्क्स का। इंटरव्यू जो है इतना कोई बड़ा लेवल का इंटरव्यू नहीं पूछा जाएगा। वैसे आपको, आप सभी लोगों को पता है कि राजस्थान गवर्नमेंट में जो फर्स्ट ग्रेड तक की वैकेंसी जो होती है उसके अंदर इंटरव्यू नहीं लिया जाता, यानी थर्ड ग्रेड में भी नहीं लिया जाता, सेकंड ग्रेड में भी नहीं लिया जाता, फर्स्ट ग्रेड में भी नहीं लिया जाता, लेकिन यहाँ पर लिया जाएगा। इसके पीछे सिर्फ एक ही मोटिव है कि भाई वो जो बंदा है वो ठीक से काम कर सकता कि नहीं कर सकता है, ठीक है। अगर वो ठीक से काम ही नहीं कर पाएगा तो फिर फोर्थ ग्रेड में उसका लेने का कोई मतलब नहीं होता, ठीक है। तो इसलिए ये पंद्रह नंबर का जो है साक्षात्कार रखा है। इसमें आपको कुछ भी प्रिपरेशन नहीं करनी है। नॉर्मल आपका नाम क्या है, आप क्या करते हो, कितना पढ़े हो, ये सब इतना ही पूछा जाएगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, तो हम यहाँ बात करें कुल योग, तो कुल योग आपका जो है यहाँ पर सौ अंक का हो जाएगा, जिसमें से पिचासी अंक तो आपके रिटन एग्जाम के होंगे और पंद्रह अंक जो है आपके साक्षात्कार के होंगे। रिटन एग्जाम के लिए आपको 120 मिनट मिलेंगे और ये साक्षात्कार है वो डिपेंड करता है जो वहां पर इंटरव्यू लेंगे उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपको दो मिनट इंटरव्यू ले, पांच मिनट ले या दस मिनट ले, उन पर डिपेंड करता है, ठीक है। इसका कोई टाइम फिक्स नहीं है। क्लियर दोस्तों? चलिए नेक्स्ट अब हम बात करेंगे कि भाई पाठ्यक्रम क्या रहेगा। तो पाठ्यक्रम आप यहां पर साफ साफ अक्षरों में देख सकते हैं कि सामान्य हिंदी ये आपके लिए वरदान है, ये मान लीजिए, क्योंकि सामान्य हिंदी यहां पर 40 प्रश्न पूछे जाएंगे और अंक मिलेंगे आपको 40। तो आप मान के चलिए यहां पर पिचासी में से 40, यानी यहां लगभग 48, 46% समथिंग आपके जो मार्क्स है वो आपको सिर्फ और सिर्फ हिंदी से मिलने वाले हैं। किससे मिलने वाले हैं? हिंदी से मिलने वाले हैं। तो हिंदी आपके लिए यहाँ पर एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेगी और हमारा जो यूट्यूब चैनल है, हमारा जो स्टडी चैनल है ACG, डेफिनेटली आपको इसमें बहुत ज्यादा और बहुत अच्छी हेल्प करने वाला है। आगे देखिए अंग्रेजी यानी इंग्लिश, 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इनके अंक होंगे 25। तो आप मान के चलिए कि भाई दसवीं पास जो हाई कोर्ट फोर्थ ग्रेड के एग्जाम देने के इच्छुक है, अब हम रियली में बात करें तो उनकी अंग्रेजी तो अच्छी नहीं होगी, ठीक है। तो इसके ऊपर आपको बहुत अच्छी मेहनत करनी पड़ेगी अंग्रेजी के ऊपर, तभी जो है आप कट ऑफ आराम से क्लियर कर पाएंगे, ठीक है। तो अंग्रेजी में भी जो है आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए, आपको जो है बहुत अच्छी और बहुत शानदार अंग्रेजी पढ़ाई जाएगी। आप मान के चलिए, मैं गारंटी लेता हूं इस चीज़ की कि आप अंग्रेजी पढ़ेंगे उसके अंदर आपको डिट्टो क्वेश्चन मिल जाएंगे, जितने भी क्वेश्चन करोगे ना आपको same as it as question मिल जाएंगे। चलिए आगे बात करते हैं राजस्थान संस्कृति एवं बोलियां। देखिए वैसे इसको जब हम देखते हैं यहाँ लिखा हुआ राजस्थान संस्कृति बोलियां, ऐसा लगता है कि बहुत बड़ा Syllabus है, बट आपको जो है ज़्यादा बड़ा Syllabus ये नहीं है। जो आपके पॉइंट लिख रखे हैं आपको सिर्फ उन्हीं को ही तैयार करना है, ठीक है। तो अंग्रेजी भाषा की बात करें 25 प्रश्न 25 अंक। फिर हम अगर राजस्थानी संस्कृति बोलियों की बात करें तो 20 क्वेश्चन होंगे और 20 अंक के होंगे यहाँ पर। तो टोटल आपके पिचासी प्रश्न होंगे और कितने पिचासी अंकों के। तो आपको यहाँ पर स्ट्रेटजी बनाकर आपको चलना होगा कि हमें किस प्रकार पढ़ना है। नेक्स्ट देखिए हम यहाँ पर बात कर रहे हैं सीधा Syllabus की। किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर? यहाँ पर हम बात कर रहे हैं Syllabus की। तो Syllabus आप अच्छे से देख लीजिए कि सबसे पहले हम बात कर रहे हैं यहाँ पर हिंदी की। तो हिंदी जो है आपने अभी देखा था कितने क्वेश्चन होंगे भाई, 40 क्वेश्चन होंगे और कितने मार्क्स के होंगे, 40 मार्क्स के होंगे। तो यहाँ पर क्या क्या पूछने वाला है आपको, देखो संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, समास, संधि, विलोम शब्द, पर्यायवाची, काल, शब्द शुद्धि, वाक्य शुद्धि, मुहावरे, लोकोक्तियां, समानार्थी शब्द, एकार्थी शब्द और व्यंजन। तो ये आपका हिंदी का Syllabus रहेगा और 40 मार्क्स का और 40 क्वेश्चन। तो आपको हिंदी बहुत अच्छे से, आपको एक एक जो आपका टॉपिक है, विशेषण, समास, इनको एक एक टॉपिक को आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है, तभी जाके आपके मार्क्स आपको बहुत अच्छे खासे मिलने वाले हैं। क्वेश्चन का लेवल टफ नहीं रहेगा, क्वेश्चन का लेवल बहुत ईजी रहने वाला है। फिर हम बात करते हैं जनरल इंग्लिश की। तो जनरल इंग्लिश जो है आपके 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के आपको मिलेंगे। इसके अंदर आपके देखिए टेंसेस है आपके, article, active passive voice, direct indirect, modals, और मॉडल्स के अंदर कमांड, रिक्वेस्ट, परमिशन, प्रोबेबिलिटी और ऑब्लिगेशन, ये मॉडल्स के अंदर ही इंक्लूड हो गया, इसको इन्होंने एक्स्ट्रा लिखा है जबकि ये कुछ भी नहीं होता, ठीक है। आगे सिनोनिम, एंटोनिम यानी आपकी वोकैब यानी वर्ड्स याद करने हैं आपको, one word, gender, adjective, verb, कुछ नहीं है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 25 दिन का ये कोर्स है। अगर आप 25 दिन में इस अंग्रेजी को पढ़ोगे तो आप डेफिनेटली मान के चलो कि 90% मार्क्स आप अंग्रेजी में आराम से हासिल कर दोगे, ठीक है। आगे बात करते हैं हम राजस्थानी कल्चर, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए रट्टा मारने की जो चीज है वो यही है, ये दोनों समझने की चीज है, ये आप आराम से कर सकते हो, इजीली कर सकते हो। अगर आपको एक अच्छे टीचर से आप पढ़े, जो कि हम वादा करते हैं ACG के द्वारा आपको पढ़ाएंगे, तो ये दोनों आपके लिए बहुत आसान होगा। बात करते हैं राजस्थान कल्चर और डायलेक्ट्स की, यानी भाषाओं की बात करते हैं, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक एक चीज आपको इन पे ध्यान से पढ़ना है। राजस्थानी लोकोक्तियां पढ़नी है आपको, राजस्थानी कहावतें पढ़नी है, राजस्थानी मुहावरे पढ़ने हैं, राजस्थानी बोलियां पढ़नी है, राजस्थान की भौगोलिक स्थिति पढ़नी है आपको, राजस्थान के ऐतिहासिक व्यक्ति पढ़ने हैं, राजस्थानी का पहनावा, वेशभूषा, राजस्थान के मेले त्योहार, राजस्थान के प्रमुख धार्मिक स्थल, राजस्थान के मूर्धन्य कवि साहित्यकार, राजस्थान के लोक देवी देवता और राजस्थान के लोकगीत और लोक नृत्य, आपको इतना पढ़ना है, ठीक है। तो घबराइए मत, ये कोई बहुत बड़ा Syllabus नहीं है, बहुत ही छोटा सा Syllabus है ये। ये सारे के सारे जो टॉपिक आपको दिख रहे हैं दो दो पेज के टॉपिक, ऐसे ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मान के चलिए अगर आप अच्छे से पढ़ते हैं 3-4 घंटे डेली, तो भी आप जो है 30 दिन में इसकी अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हो और आपका सिलेक्शन हो सकता है। तो फ्रेंड्स इसी एग्जाम से रिलेटेड आपको जो भी मटेरियल चाहिए, आपको वीडियोस चाहिए हिंदी भाषा के, अंग्रेजी से और ये राजस्थानी कल्चर और डायलेक्ट्स के, तो हमारे APNA CAREER GURU का जो व्हाट्सएप ग्रुप है, जो आपको यहाँ पर स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, इस ग्रुप से आपको जुड़ना है। आपको सिर्फ हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करना है, आपका नाम और आपको लिखना है Rajasthan High Court Group D, इतना आपको लिखना है। और हम आपको जो है हिंदी के, आपको अंग्रेजी के और आपको जो ये राजस्थानी कल्चर और डायलेक्ट से रिलेटेड जो है हम आपको मटेरियल उस पर सेंड करेंगे और आपको बहुत बड़ी मदद हो जाएगी हमारी तरफ से। तो इसी के साथ में आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए, और मेरी तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप लोग जो है ये एग्जाम में अच्छे से प्रिपरेशन करें और एग्जाम आप क्लियर करें और जल्दी से जल्दी जो है सरकारी नौकरी प्राप्त करें। धन्यवाद।